आखिर क्यों आ जाती है प्यार में बेवज़ जान देने तक की नौबत। पिछले दिनों एक्टरस तुनिसा शर्मा की आत्महत्या केस ने हर किसी को चौका दिया था। अब सब के दिल में यही सवाल उट रहा है कि किसी रिष्टे में गुस्सा, हिंसा, धोका या ब्रेक बीच कोई कैसे इतना कमजोर पढ़ जाता है कि सामने वाले के लिए अपनी जान तक दे देता है। पेश है एक रिपोर्ट। छले दिनों टीवी एक्टरस तुनिसा शर्मा का अपने को स्टार और एक्स बॉइफरेंड शी जान खान के मेकप रूम में फांसी लगा कर खु इन सबी मामलों में खुदकुशी करने का कारण कतित तौर पर प्रेम संबंध ही बताया गया। अब सवाल यह उटता है कि दो लोग जो एक दूसरे से बे इंतहा प्यार करते हैं और साथ रहने के लिए घरवालों से बगावत करते हैं। आखिरकार उनके बीच ऐसी नौब की माने पुलिस को अपने बयान में बताया है कि ब्रेक अप के बाद उनकी बेटी काफी तनाव में थी। बाद भी उससे अलग होना उनके लिए मुश्किल हो जाता है। जो लड़किया मजबूत होती हैं वो आगे बढ़ जाती हैं और जिनकी पसनेलिटी या जो भावनात मक रूप से कमजोर होती है वो उलचकर रह जाती हैं रिष्टे से बाहर क्यों नहीं आ पाते एक एंजियो द्वारा किये गए सवे के मुताबिक दुनिया भर में 15 से 20 साल की उम्र में मौत की चौती सबसे बड़ी वज़य आत्महत्या ही है ऐसा इसलिए क्योंकि इस आयू वर्ग की लड़कियां या लड़कों का दिमाग सही तरीके से मैच्योर नहीं होता है किसी भी प्रकार की भावनात्मग घटना की वज़य से वर डिप्रेशन में जा सकते हैं साइकॉलोजिस्ट रिचा टंडन बताती है कई बार किसी के साथ जीने की इतनी आदत पर जाती ह कि उसके बिना रहने की सोचना भी कई लोगों के मुश्किल हो जाता है वो मानसिक तोर पर उस व्यक्ति के साथ इतना निर्भर हो जाती है कि उससे बाहर निकलने की कल्पना मात्र से ही उनको डर लगने लगता है कि पार्टनर के पास आपके लिए वक्त चाहते हैं लेकिन आपसे बात किसी रिश्टे में जब ऐसा दौर आजाए नहीं होता आप उनसे बात करना करने में रुची नहीं लेते और अगर बात होती है तो लड़ाई जगड़ों के जरीय ही होती है तो इसे टाक्सिक रिलेशन की निशानी माने ताफिक रिलेशन में पार्टन आपका स वैशाली धक्कर उठता है कि आत्म निर्भर होने के बाद भी क्यों नहीं ये नकारात्मक विचार होते हैं। दवाल ये लड़कियां आगे के लिए मूव ऑन कर पाती हैं। अपोलो हॉस्पिटल में साइकॉलजिस्ट रिचार टेडिन कहती हैं। पाता है। अपोलो हॉस्पिटल में साइकॉल ये लड़कियां।